दोस्तों, अगर आप hdfc bank का Indian oil credit card apply करने जा रहे हैं तो उससे पहले अब हमारी वीडियो को पूरा देख लीजिए। इस वीडियो में दोस्तों हम आपके पूरे डाउट है वो क्लियर कर देंगे, फिर आपके मन में कोई भी शंका नहीं रहेगी कि आपको इस कार्ड को लेना चाहिए, आपका नहीं लेना चाहिए, आपके काम का होने वाला है या नहीं होने वाला है। साथ ही दोस्तों इस कार्ड में आपके बेनिफिट्स आपको क्या मिल जाएंगे और इस कार्ड को अप्लाई creatria Eligibility और साथ ही इस कार्ड के फीस एंड चार्जेस की बात करने वाले हैं डिटेल्स में। तो वीडियो को दोस्तों बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों indian oil credit card के फीस एंड चार्जेस की बात कर लेते हैं। इस कार्ड को जैसे अगर आप इशू करवाते हैं तो आपको एक ज्वाइनिंग फ़ीस आपको पे करनी होगी। ज्वाइनिंग फ़ीस जो आपकी रहने वाली है इस कार्ड की five hundred rupees plus taxes. वहीं इस कार्ड की हर साल आपको एनुअल फ़ीस आपको पे करनी होगी। एनुअल जो फीस रहने वाली है वो भी आपकी five hundred rupees plus taxes. But आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन है, अगर आप अपनी एनुअल फ़ीस है वो आप अपनी वेव अप आप करा सकती हो। अगर आपका जैसे आपका कार्ड इशू होता है फर्स्ट ईयर में अपने कार्ड से ट्वेंटी थाउजेंड स्पेंड कर लेते हो तो आपकी फ़र्स्ट ईयर की जो फ़ीस है वो आपकी वेव अप आपकी कर दी जाती है। और वहीं अगर आपको नेक्स्ट ईयर की फ़ीस आपको वेव अप आपको करानी है तो अपने credit card से एक साल के अंदर पचास हज़ार रुपये स्पेंड कर लोगे तो आपकी नेक्स्ट ईयर की जो फ़ीस है वो भी आपकी वेव अप आपकी कर दी जाती है। इस कार्ड की फाइनेंस चार्जेस की बात करें दोस्तों तो आपने जितना कार्ड आपने यूज़ करा है अगर उसको बिल को टाइमली अगर आप पे नहीं करते हैं और आपका जितना आउटस्टैंडिंग बना है तो उस पर आपका जो बैंक आपसे इंटरेस्ट करेगा आपका three point four four nine percent interest charge करेगा आपके आउटस्टैंडिंग बिल के ऊपर। और वहीं कार्ड आपका अगर खो जाता है या डैमेज हो जाता है, अगर आप इस कार्ड को रिप्लेस कराते हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने होंगे hdfc bank को। और दोस्तों इसी के साथ दोस्तों अगर आपने इस credit card से अगर आप एटीएम से कैश निकालते हैं तो वहाँ पे आपका जो बैंक इंटरेस्ट करेगा आपके जितना अमाउंट आप निकाल रहे हैं उस पर आपका टू पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट इंटरेस्ट चार्ज करेगा। और यहीं अगर आप इस credit card से फॉरेन करेंसी में अगर आप ट्रांजेक्शन करते हैं, आप जितने रुपए की भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो उस पर आपका थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट आपसे बैंक चार्ज करेगा। इस कार्ड में सबसे पहले आपको जो बेनिफिट्स आपको मिलने वाला है वो फ्यूल पॉइंट बेनिफिट्स। आप ऑल ऑफ इंडिया कहीं भी अपने इस credit card से indian oil petrol pump पे अगर आप फ्यूल वगैरह डलवाते हो तो आप जितने रुपए की अपने कार्ड से स्पेंड कर रहे हो तो उस पर आपको फाइव परसेंट फ्यूल पॉइंट आपको मिल जाते हैं। और आप मैक्सिमम एक मंथ में आप ढाई सौ फ्यूल पॉइंट ही आप अर्न कर पाओगे। और ये भी आपको बेनिफिट्स आपको जैसे कार्ड इशू होता है फर्स्ट आपको सिक्स मंथ के अंदर ही आपको ये मिलने वाला है। जैसे ही आपके सिक्स मंथ कंप्लीट हो जाती हैं तो उसके बाद दोस्तों कहीं भी आप फ्यूल वगैरह डलवाते हो आप ऑल ऑफ इंडिया किसी भी petrol pump पे, तो वहाँ पे जितने रुपए भी आप स्पेंड करोगे तो उस पर आपको फाइव परसेंट फ्यूल पॉइंट तो आपको मिलने वाले ही हैं। और साथ ही दोस्तों आपको मंथली जो पॉइंट आप अर्न कर पाओगे मैक्सिमम वो है आपके डेढ़ सौ फ्यूल पॉइंट आप अर्न कर पाओगे। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप ग्रोसरी या, या आप यूटिलिटी बिल पे करते हो तो आप जितने रुपए की भी ट्रांजेक्शन करोगे तो उस पर भी आपको फाइव परसेंट फ्यूल पॉइंट आपको मिलने वाले हैं।
साथ ही दोस्तों आप मैक्सिमम जो फ्यूल पॉइंट आप आप अर्न कर पाओगे ग्रोसरी और यूटिलिटी बिल पे, तो वो आप कर पाओगे हंड्रेड फ्यूल पॉइंट अर्न कर पाओगे। दोस्तों इसी के साथ दोस्तों आपको इस कार्ड में आपको complimentary Indian oil rewards membership आपको मिल जाती है। और इस मेंबरशिप के तहत आप किसी भी ऑल ऑफ इंडिया अपने indian oil के petrol pump पे आप अपने जो फ्यूल पॉइंट आपको जो मिल रहे हैं उन फ्यूल पॉइंट से आप फ्यूलिंग वगैरह डलवा सकते हो। और दोस्तों अब आपके मन में एक डाउट, अब आपके मन में एक सवाल रहेगा कि आपके जो पॉइंट आपको मिल रहे हैं इन पॉइंट पर पॉइंट की वैल्यू क्या रहने वाली है। तो मैं आपके मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, आप किसी भी indian oil के petrol pump पे अगर आप फ्यूल वगैरह डलवाते हो तो आपकी जो पर पॉइंट की जो वैल्यू होने वाली है वो 96 पैसा। और इसके अलावा अगर आप इनके प्रोडक्ट वगैरह पे अगर आप रिडीम करते हैं तो आपकी पर पॉइंट की जो वैल्यू होने वाली है वो आपकी 20 पैसा। और सबसे अच्छी दोस्तों, आपके कार्ड में जितने भी फुल पॉइंट आपके बन रहे हैं उन फ्यूल पॉइंट को आप एवरी मंथ अपने बिल में भी आप एडजस्ट करा सकते हो। अब नेक्स्ट बेनिफिट की बात कर लेते हैं। ये जो कार्ड आपको मिलने वाला है जीरो लाइबिलिटी कवर के साथ आपको मिलने वाला है। कल को कार्ड आपका ये खो भी जाता है या गुम भी हो जाता है तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको तुरंत अपने कस्टमर केयर पे कॉल करना है और आपको इंटीमेट कर देना, आपके कार्ड के रिलेटिव में रिपोर्ट दर्ज करा देना है। आप इसके लिए बिल्कुल भी लाइबल नहीं रहेंगे। उसके बाद कोई भी धोखाधड़ी होती है बैंक की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। और दोस्तों इसके अलावा अगर आप फैमिली मेम्बर में किसी को भी अगर आप एड ऑन कार्ड दिलवाना चाहते हो तो आप इजीली आपका एड ऑन कार्ड आपका बन जाएगा। और एड ऑन कार्ड अप्लाई करवाते बनवाते हो तो उस पर आपका कोई भी आपकी एनुअल फीस और प्रोसेसिंग फ़ीस जो भी आपकी वो आपसे बैंक चार्ज नहीं करेगा दोस्तों। नेक्स्ट आपको जो इसमें बेनिफिट्स आपको मिल जाता है, इसमें आपको फ्यूल बेनिफिट्स, आप ऑल ऑफ इंडिया कहीं भी आप फ्यूल वगैरह फ्यूल डलवाते हो तो वहाँ पे आपको वन परसेंट फ्यूल सरचार्ज आपका वेव ऑफ होने वाला है। अगर आप मिनिमम फोर हंड्रेड से मैक्सिमम फाइव हंड्रेड थाउजेंड के बीच में फ्यूल डलवाते हो तो आपका वन परसेंट फ्यूल सरचार्ज आपका वेव ऑफ होने वाला है। और आपको ये जो कार्ड आपको मिलने वाला है कॉन्टैक्ट लाइफ फ्यूचर के साथ आपको मिलने वाला है। आप कभी कहीं भी अगर आप जाते हो तो आप शॉपिंग वगैरह करते हो तो आपको हर बार अपना कार्ड निकाल के स्वैप मशीन पे स्वैप करना होता है, पिन नंबर डालना होता है। अब आपको ऐसा नहीं करना है, सिंपली अपना कार्ड आपको निकालना है और आपको स्वैप मशीन पे आपको टैप कर देना, आपकी जो पेमेंट है दोस्तों आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए क्या creatria और एलिजिबिलिटी है। तो सबसे पहले आपकी जो एज होनी चाहिए वो 21 होनी चाहिए और आपकी मैक्सिमम जो एज होनी चाहिए वो आपकी 65 age होनी चाहिए। और दूसरा है आपका सैलरीड पर्सन होना चाहिए, आपकी मिनिमम सैलरी है वो अठारह हज़ार रुपये सैलरी होनी चाहिए। अगर आप सैलरीड पर्सन नहीं है, आपका खुद का बिजनेस है, तो आपकी मिनिमम जो आईटीआर होनी चाहिए, एनुअल आईटीआर, वो है आपकी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड आपकी आईटीआर रहनी चाहिए। और इसके अलावा दोस्तों आप इंडियन सिटीज़न रहने चाहिए। अगर आप विदेशी नागरिक हैं या एनआरआई हैं तो आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल नहीं है। दोस्तों I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.